Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे एवरेज के प्रश्नों की, और ये सभी प्रश्न दोस्तों RS Agarwal की बुक से लिए गए हैं और सभी प्रश्न एग्जाम में पूछे गए हैं, तो सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट है दोस्तों। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, यदि 16a प्लस सोलह बी बराबर 48 हो तो ए तथा बी का औसत क्या है। देखिए बैंक पीओ 2006 में दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया था। क्या सीरीज दी गई है आपसे, कह रहा है सोलह ए प्लस सोलह बी बराबर अड़तालीस दे रखा है आपको, ठीक है। अब देखिए मैं आप देखूंगा यहाँ भी सोलह है, यहाँ भी सोलह है, तो सोलह दोस्तों कॉमन आ जाएगा। सोलह कॉमन आ गया तो क्या बचा, ए प्लस बी बचा बराबर कितना, अड़तालीस। अब सोलह से अड़तालीस दोस्तों कितनी बार में कटेगा, तीन बार में कट जाएगा। तो इधर क्या बचा, ए प्लस बी बराबर तीन बचा। क्या पूछ रहा है, ए और बी का औसत पूछ रहा है, तो ए और बी का योग दोस्तों कितना है, तीन है, प्लस का साइन है तो योग कितना दे रखा है, तीन। क्लियर है। और ए और बी कितनी संख्या है, दो संख्याएं हैं, ठीक है। ए और बी कितनी संख्या है, दो संख्याएं हैं, तो दो से कर देंगे दोस्तों योग में डिवाइड। क्लियर है, दो से कर देंगे डिवाइड, जितनी संख्या होती है उतनी संख्या से हम योग में डिवाइड कर देते हैं। तो दो से इसे काटेंगे, कितनी बार में कटेगा, दो एक कम दो कटेगा, एक बचेगा नहीं जाएगा तो पॉइंट कितना हो गया, दस, दो पच्चीस दस। तो ए और बी का औसत दोस्तों कितना आ जाएगा, वन पॉइंट फाइव आ जाएगा। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। क्लियर दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आप सभी को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। बैंक पीओ में पूछा गया क्वेश्चन है और जब आप क्वेश्चन को देखेंगे क्वेश्चन भी कठिन लग रहा होगा, लेकिन जब सॉल्यूशन हो जाता है उसके बाद में बिल्कुल भी कठिन नहीं लगता। लेकिन एक बात हमेशा याद रखा करो कि कभी भी आप क्वेश्चन को एक बार देख लें, लेकिन अपने हाथ से एक बार उसकी प्रैक्टिस जरूर करें। जब तक आप अपने हाथ से प्रैक्टिस नहीं करोगे तो आप भूल जाएंगे। अपने हाथ से ज़रूर प्रैक्टिस करनी है, ये याद रखना, ठीक है दोस्तों। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, ए बी सी की औसत आयु 25 वर्ष है तथा इनकी आयु का अनुपात तीन पाँच सात है, ए की आयु कितनी है। ये क्वेश्चन दोस्तों 2007 में पूछा गया था राज्य बीमा निगम में, ठीक है। देखिए आपके पास तीन व्यक्ति हैं, ए बी और सी, तीन व्यक्ति हैं, तीनों का आपको अनुपात दे रखा है तीन पाँच सात, तीनों का अनुपात दे रखा है। अगर मैं इसे थ्री एक्स कर दूं, इसे फाइव एक्स कर दूं, इसे सेवन एक्स कर दूं, तो इसके मान में कोई फर्क पड़ेगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्लियर है। तो देखिए संख्या कितनी है, एक दो तीन संख्याएं हमारे पास, तो तीन से क्या करेंगे दोस्तों, डिवाइड कर देंगे। जितनी संख्याएं होती हैं उतने से हम डिवाइड कर देते हैं। क्लियर है। और बराबर आपको आयु का जो औसत है वो कितना दे रखा है, पच्चीस वर्ष दे रखा है। क्लियर दोस्तों, इतनी बात। देखिए यहाँ पर एक चीज़ देखेंगे आप, यहाँ पर ये थ्री एक्स है, ये फाइव एक्स है, ये सेवन एक्स है, तीन संख्याएं आपके पास, तो तीनों संख्याओं को क्या करेंगे आप, जोड़ेंगे।
क्लियर है? क्योंकि तीनों संख्याओं का योग में क्या करेंगे, संख्याओं से डिवाइड करेंगे। योग में ही तो डिवाइड करते हैं जब आपको औसत निकल के आ जाता है। ठीक है, हमने तीनों संख्याओं का योग कर लिया, प्लस का मतलब योग कर लिया, संख्याओं से डिवाइड कर दिया, औसत आपको दे रखा है इतना। तो इसे जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, three x, five x, eight x और सेवन एक्स कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा पंद्रह एक्स। और तीन का मल्टीप्लाई ये क्रॉस हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, पच्चीस तिहाई पचहत्तर हो जाएगा ये। क्लियर है? अब देखिए एक्स का मान कितना हो जाएगा, पंद्रह से इसे काटेंगे, कितनी बार कटेगा, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर। तो x का मान निकल के आ गया दोस्तों कितना, पाँच निकल के आ गया आपका। क्या पूछ रहा है, ए की आयु कितनी है, तो ए का अनुपात कितना है दोस्तों तीन, तो पाँच का मल्टीप्लाई तीन में कर दीजिए, कितना हो जाएगा पंद्रह वर्ष। डी ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों आपके क्वेश्चन का सही आंसर। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों क्वेश्चन आप सभी को अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, पांच संख्याओं का औसत 18 है, एक संख्या निकाल देने पर शेष संख्याओं का औसत 16, निकाली गई संख्या कौन सी है? एमबीए में पूछा गया है 2004 में ये प्रश्न। देखिए दोस्तों पांच संख्याओं का औसत कितना है, 18 है। तो मैंने आपको क्या बताया, अगर आप संख्याओं का मल्टीप्लाई औसत से करेंगे तो योग पता चलता है। तो अठारह पच्चे नब्बे, आपका योग कितना हो गया, नब्बे हो गया पांच संख्याओं का। फिर क्या कह रहा है, एक संख्या निकाल दी तो पांच संख्याएं थी, एक निकाल दी तो कितनी बची, चार बची, और चार संख्या बची तो औसत कितना हो जाता है दोस्तों, सोलह हो जाता है। इसका मतलब क्या है, चार संख्याओं का औसत सोलह है। तो हम चार का मल्टीप्लाई सोलह में करेंगे तो योग पता सोलह का, तो सोलह चौके चौंसठ, इनका योग कितना हो गया दोस्तों, चौंसठ हो गया। क्लियर हुई बात। अब क्या कह रहा है, जो संख्या निकाली गई है वो संख्या कौन सी है। देखिए दोस्तों पांच संख्याओं का औसत था अठारह और योग था नब्बे, चार संख्याओं का सोलह औसत है, चौंसठ आपका योग है। तो पांच में से हम चार को घटा देंगे तो जो संख्या निकाली गई है वही तो बचेगी, तो एक संख्या बचेगी यहाँ पर। और यहाँ पर पांच संख्याओं के योग में से चार संख्याओं का योग घटा देंगे, जो संख्या निकाली गई थी उसी का हमारे पास बचेगा। तो नब्बे में से चौंसठ जाएगा तो कितना बचेगा दोस्तों, छब्बीस बचेगा। यहाँ पर कितना बचेगा, छब्बीस। तो जो संख्या निकाली थी वो कौन सी है, छब्बीस है, उसका योग कितना है, छब्बीस है। बी ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों आपके क्वेश्चन का सही आंसर। क्लियर हुई दोस्तों बात। मैं उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आप सभी को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, छह संख्याओं का औसत तीस है, इनमें से प्रथम चार संख्याओं का औसत पच्चीस है तथा अंतिम तीन संख्याओं का औसत पैंतीस है, चौथी संख्या कौन सी है? ये प्रश्न दोस्तों बहुत अच्छा पूछा गया है, इसमें स्टूडेंट सबसे ज़्यादा फंसता है। एमबीए 2006 में ये प्रश्न पूछा गया था। देखिए दोस्तों कितनी संख्याएं हैं, छः संख्याएं, छः संख्याओं का औसत दोस्तों कितना है, तीन है।
तो हम क्या करेंगे, संख्याओं का मल्टीप्लाई औसत में करेंगे तो योग पता चलेगा, तो छः तिहाई अठारह हो जाएगा, मतलब योग कितना हो गया 180। क्लियर है। बाद में क्या कर रहा है कि प्रथम चार संख्याओं का औसत 25 है, जो पहले की चार संख्याएं हैं उनका औसत दोस्तों कितना है, 25 है। तो संख्या का मल्टीप्लाई यहाँ भी औसत से कर देंगे तो योग पता चल जाएगा। क्लियर है। फिर बाद में क्या करा है कि अंतिम तीन संख्याओं का औसत 35 है, जो अंतिम तीन संख्याएं हैं उनका औसत दोस्तों कितना है, 35 है। तो संख्याओं का मल्टीप्लाई औसत से करेंगे, यहाँ भी योग पता चल जाएगा कितना, 105। 35 का मल्टीप्लाई 3 से करेंगे 105 हो गया। पूछ रहा है चौथी संख्या कौन सी है। देखिए दोस्तों यहाँ पर जो बात कर रहा है वो छह संख्याओं की बात कर रहा है, ठीक है। टोटल छह संख्याओं का औसत हमारे पास 180 है, लेकिन संख्याएं हैं कितनी, यहाँ पर कह रहा है प्रथम चार, तो प्रथम हो गई दोस्तों ये वाली, क्लियर है, प्रथम चार संख्या ये हो गई। यहाँ पर फिर बात कर रहा है अंतिम तीन, तो दोस्तों यहाँ पर अगर मैं अंतिम की बात करूँ तो अंतिम तीन ये हो गई, प्रथम की चार ये, अंत की तीन ये, तो टोटल संख्या तो हमारे पास सात हो गई। टोटल संख्या दोस्तों हमारे पास यहाँ पर कितनी हो गई, सात हो गई। क्लियर दोस्तों, अगर मैं सात संख्याओं में से ये छह संख्याएं घटा दूंगा तो एक संख्या ही तो बचेगी, वही संख्या तो चौथी होगी दोस्तों। क्लियर दोस्तों, समझ में आ गई बात, क्योंकि चार और तीन सात हो गई, तो अंत की तीन तो ये हो गई और प्रथम की तीन इसमें से जाएंगी, तभी छः में से छः घटेगा और यहाँ चौथी संख्या बचेगी, वही हमारा आंसर हो जाएगा। क्लियर दोस्तों, तो चार और तीन टोटल संख्या कितनी है दोस्तों, सात हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे चार और तीन सात संख्याओं का योग आपका कितना है, यहाँ पर है दोस्तों सौ और एक सौ पाँच, ये है दोस्तों दो सौ पाँच, मतलब सात संख्याओं का योग दोस्तों कितना है, दो सौ पाँच है। हम सात संख्याओं में से छह संख्याओं का घटा देंगे, एक संख्या का बचेगा, वही हमारे पास चौथी संख्या होगी। तो सात संख्याओं का दो सौ पाँच है, उसमें से छः का हम घटा देंगे, एक का बचेगा। तो दो सौ पाँच में से दोस्तों एक सौ अस्सी को घटा दीजिए, कितना बचेगा, पच्चीस बचेगा सीधा सीधा। क्लियर है। तो चौथी संख्या हमारे पास दोस्तों क्या है, पच्चीस है। पहला ऑप्शन हो जाएगा आपके क्वेश्चन का सही आंसर। उम्मीद करता हूं सभी को अच्छे तरीके से प्रश्न समझ में आ गया होगा। क्लियर है। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, सौ संख्याओं का औसत चौवालीस है, इन सौ संख्याओं तथा चार नई संख्याओं का औसत पचास है, इन चार नई संख्याओं का औसत कितना है। ये प्रश्न पूछा गया था SSC दो हज़ार सात में, और ये प्रश्न भी दोस्तों बहुत अच्छा है। क्या कह रहा है दोस्तों, सौ संख्याओं, सौ संख्याओं का औसत कितना है दोस्तों, चौवालीस है। अगर हम संख्याओं का मल्टीप्लाई औसत में करेंगे तो योग पता चलता है। क्लियर, तो चौवालीस एकम चौवालीस हो जाएगा दोस्तों ये, और दो जीरो, तो चौ-, चार हज़ार चार सौ हो गया इनका योग।
क्लियर दोस्तों? फिर क्या कह रहा है कि इन 100 संख्याओं तथा 4 नई संख्याओं, क्लियर है, तो 100 संख्या तो यही रहेंगी, इसमें 4 नई संख्याओं की बात और कर रहा है, तो टोटल संख्या कितनी हो गई? 104। औसत कितना हो जाता है दोस्तों? 50 हो जाता है। तो योग निकालने के लिए क्या करेंगे, संख्याओं का मल्टीप्लाई औसत से करेंगे, तो कर दीजिए, ये जीरो आ जाएगा यहाँ लास्ट में, पाँच चौके बीस, बीस का फिर जीरो, हासिल का दो बचा, पाँच का जीरो मल्टीप्लाई करेंगे जीरो ही रहेगा, दो बचा था उसे लिखिए, कैरी का जो दो बचा था, पाँच एकम पाँच, तो ये आ गया दोस्तों इनका योग बावन सौ। क्लियर हुई बात। अब पूछ रहा है कि इन चार नई संख्याओं का औसत कितना है। पहले संख्याएं थी सौ, ठीक है, बाद में सौ में क्या हुआ ना, नई चार संख्याएं और जोड़ी गई तो औसत हो गया पचास। पूछ रहा है जो चार नई संख्याएं जो जोड़ी थी वो संख्याओं का औसत पूछ रहा है दोस्तों। तो देखिए यहाँ एक सौ चार में से सौ को घटा देंगे तो चार ही तो बचेगा, जो नई संख्याएं थी तो चार बचा। यहाँ एक सौ चार में से पहले की चार संख्या औसत घटा देंगे, एक सौ चार में से सौ संख्याओं घटा देंगे तो चार का ही तो योग बचेगा। तो बावन सौ में से चवालीस सौ को घटा देंगे तो कितना बचेगा, आठ सौ बचेगा। क्लियर है। तो इन चार संख्याओं का योग कितना है, आठ सौ है। आपसे योग नहीं पूछ रहा, औसत पूछ रहा है। इन चार संख्याओं का योग नहीं, औसत पूछ रहा है। औसत पूछने के लिए क्या करते हैं, संख्याओं से डिवाइड कर देते हैं। चार संख्याएं, चार से डिवाइड कर दो, कितना आएगा, चार दूने का आठ, दो जीरो। तो कितना औसत है इन चार संख्याओं का, दो सौ है। बी ऑप्शन हो जाएगा आपके क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर। क्लियर हुई दोस्तों बात। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, तीन संख्याओं का औसत अट्ठाईस है। दोस्तों तीन संख्या हैं, उनका औसत अट्ठाईस है, तो संख्याओं का मल्टीप्लाई औसत से करेंगे, योग पता चलेगा। ठीक है, तो कर दीजिए, तीन अट्ठे चौबीस का चार, हासिल का दो, तीन दूनी छः और हासिल का दो कितना हो जाएगा, आठ। तो योग आपके पास कितना है दोस्तों, चौरासी है। योग आपके पास निकल के आ गया तीनों संख्याओं का। अब बाद में क्या कह रहा है कि पहली संख्या दूसरी से आधी है तथा तीसरी संख्या दूसरी से दोगुनी है, तो तीसरी संख्या क्या है ये पूछ रहा है दोस्तों। टोटल संख्या आपके पास कितनी है, तीन। तो ये पहली हो गई, ये दूसरी हो गई और ये हो गई दोस्तों तीसरी संख्या। क्या कह रहा है कि जो पहली संख्या है वो दूसरी से आधी है। क्लियर है, पहली संख्या दूसरी से आधी है ये कह रहा है। तो पहली संख्या दूसरी से आधी है, अगर दूसरी संख्या दो होगी तो पहली संख्या आधी है तो एक हो जाएगी, पहली संख्या दूसरी से आधी है तो आधी होगी। फिर क्या कह रहा है, तथा तीसरी संख्या से दोगुनी है, जो पहली संख्या है वो दूसरी से आधी है और तीसरी संख्या दूसरी से दुगनी है। जो तीसरी संख्या है वो दूसरी से दोगुनी है, तो दूसरी से दोगुनी कितनी हो जाएगी, चार हो जाएगी। इतनी बात दोस्तों क्लियर है। बाद में क्या कह रहा है कि तीसरी संख्या क्या है, ये पूछ रहा है दोस्तों प्रश्न में। क्लियर हुई दोस्तों बात। अब देखिए आपके पास योग कितना है, योग है चौरासी। जब योग आपके पास चौरासी है तो यहाँ इन संख्याओं का भी योग कर लीजिए। क्लियर है दोस्तों, योग कर लेंगे तीन और चार सात, तो इस योग से इस योग में आप डिवाइड दे दीजिए। कितनी बारी जाएगा, सात एकम सात, चौदह ओचा सात दूने का चौदह, बारह बार जाएगा। पूछ रहा है तीसरी संख्या क्या है, तो तीसरी संख्या अनुपात में कितनी है, चार, तो बारह चौके अड़तालीस, तो तीसरी संख्या दोस्तों अड़तालीस है। डी ऑप्शन हो जाएगा आपके क्वेश्चन का सही आंसर। क्लियर दोस्तों, उम्मीद करता हूं सभी की समझ में प्रश्न आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, तीन संख्याओं में पहली संख्या दूसरी संख्या की दोगुनी है। क्लियर है, टोटल संख्या दोस्तों कितनी है, तीन, तो ये पहली संख्या ले लेते हैं, ये दूसरी संख्या और ये होगी दोस्तों आपकी तीसरी संख्या। क्या कह रहा है क्वेश्चन में कि पहली संख्या दूसरी संख्या की दोगुनी है, पहली संख्या दूसरी की दोगुनी है। अगर दूसरी संख्या एक होगी, पहली दुगनी है तो कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी। क्लियर है। तथा तीसरी संख्या की आधी है, जो आपकी पहली संख्या है वो दूसरी संख्या की दोगुनी है और तीसरी संख्या की आधी है। जो पहली संख्या है वो दूसरी की दोगुनी है और तीसरी की आधी है, तो तीसरी चार होगा तभी तो तीसरी की आधी दो होगी ये। क्लियर दोस्तों। फिर बाद में क्या कह रहा है, तीनों संख्याओं का औसत कितना है दोस्तों आपके पास छप्पन। संख्या कितनी है दोस्तों, तीन है, संख्याओं का औसत छप्पन है। तो योग निकालने के लिए क्या करेंगे, संख्या का मल्टीप्लाई औसत से कर देंगे, योग पता चलेगा तो कर दीजिए। तीन छिक्के अठारह का आठ, कैरी का वन, तीन पंजे पंद्रह और एक कितना हो जाएगा सोलह, तो एक सौ अड़सठ हो गया दोस्तों इनका योग। योग कितना हो गया दोस्तों एक सौ अड़सठ। जब यहाँ पर योग आपका एक सौ अड़सठ है तो यहाँ पर भी अनुपातों का योग कर लीजिए दोस्तों इन संख्याओं का। तीन और चार सात हो गया तो सात से इसमें डिवाइड दे दीजिए, कितनी बारी जाएगा, सात दूने का चौदह, दो बचेगा अट्ठाईस, सात चौक अट्ठाईस, चौबीस बार में कट गया। पूछ रहा है आपसे पहली तथा तीसरी संख्या का अंतर कितना है। यहाँ पर देखिए अनुपात में अंतर कितना है, अनुपात में देखेंगे दो और चार का अंतर कितना है, दो है। पहली और तीसरी संख्या का अंतर तो पूछ रहा है, तो अनुपात में पहली और तीसरी संख्या का अंतर कितना है, दो और चार का अंतर दो आएगा, तो चौबीस का मल्टीप्लाई दो से कर देंगे दोस्तों कितना हो जाएगा, अड़तालीस हो जाएगा। चौबीस का मल्टीप्लाई हमने दो से किया, अड़तालीस हो गया दोस्तों पहली और तीसरी संख्या का अंतर, डी ऑप्शन। चाहे तो आप संख्याओं को निकाल कर भी कर सकते हैं। चौबीस का मल्टीप्लाई दो से करेंगे दोस्तों अड़तालीस हो जाएगा, 24 का मल्टीप्लाई चार से करेंगे दोस्तों कितना हो जाएगा, 96 हो जाएगा। उसके बाद दोनों का अंतर करेंगे तो कितना हो जाएगा, छियानवे में से 48 को घटा लेंगे तो 48 ही तो बचेगा दोस्तों, तो फिर भी आंसर 48 आ रहा है। तो सीधा अनुपातों का अंतर करके ही आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका डायरेक्ट अंतर निकल के आ जाएगा। क्लियर दोस्तों? तो मैं उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आप सभी को बहुत अच्छे तरीके से दोस्तों समझ में आ गया होगा। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।